हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel. और दोस्तों आज हम बात करेंगे इंजेक्शन कोबैक्टन के बारे में कि किस कंपनी का प्रोडक्ट है, पशुओं में किन किन बीमारियों में आप इस इंजेक्शन का यूज पशुओं में कर सकते हैं, पशुओं में इस इंजेक्शन को देने की डोज क्या है और इस इंजेक्शन के विदड्रॉल पीरियड के बारे में। तो दोस्तों इस इंजेक्शन से रिलेटेड पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। तो सबसे पहले जो दोस्त मेरे चैनल पर नए आए हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं ताकि भविष्य में आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन दोस्तों आपको मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों इंजेक्शन कोबैक्टन एमएसडी कंपनी का एक बहुत ही शानदार प्रोडक्ट है। दोस्तों सबसे पहले बात अगर हम इस इंजेक्शन के अगर साल्ट की करें तो इस इंजेक्शन में जो साल्ट डाला गया है वो है सेफक्यूनोम। दोस्तों इंजेक्शन कोबैक्टन एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक है जो कि पशुओं में ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया और ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया दोनों बैक्टीरियल इन्फेक्शन को खत्म करने का काम करता है। दोस्तों अब बात करते हैं कि पशुओं में किन किन बीमारियों में आप इस एंटीबायोटिक का यूज पशुओं में कर सकते हैं। दोस्तों अगर पशु में हिमोरेजिक सेप्टिसीमिया की कंडीशन है, जिसे गलघोटू रोग भी कहते हैं दोस्तों, अगर उस कंडीशन में पशु में रिस्पायरेटरी साइन आए हैं, पशु के गले में हैवी स्वेलिंग है और पशु को सांस लेने में अगर दिक्कत आ रही है तो उस कंडीशन में दोस्तों चॉइस ड्रग के रूप में आप इस एंटीबायोटिक का यूज पशुओं में कर सकते हैं। दोस्तों अगर पशु में मस्टाइटिस की स्थिति है, टीट फाइब्रोसिस का केस है पशु में, या अडर फाइब्रोसिस की स्थिति हो गई है, चाहे अक्यूट मस्टाइटिस का केस हो गया है, तो दोस्तों मस्टाइटिस के केस में चॉइस ड्रग के रूप में इस एंटीबायोटिक का यूज पशुओं में किया जाता है। दोस्तों इसके अलावा पशु में अगर डिजिटल डर्माटाइटिस की अगर स्थिति हो गई है और इस कंडीशन की वजह से अगर दोस्तों पशु में चलने फिरने तक में दिक्कत आ रही है, लैमनेस हो गई है, पशु में लंगड़ापन आ गया है, तो उस कंडीशन में भी दोस्तों चॉइस ड्रग के रूप में आप इस एंटीबायोटिक का यूज पशु में कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों अगर पशु में इन्फेक्शियस बल्बर नेक्रोसिस की अगर स्थिति हो गई है पशु में, तो उस केस में भी दोस्तों चॉइस ड्रग के रूप में इस एंटीबायोटिक का यूज पशुओं में किया जाता है। इसके अलावा दोस्तों अगर पशु में अक्यूट इंटरडिजिटल नेक्रोबैसिलोसिस की अगर स्थिति है दोस्तों, जिसे फाउल इन the foot भी कहा जाता है, उस केस में होता क्या है दोस्तों कि पशु के फुट के जो टिश्यू है वो डैमेज हो जाते हैं, पशु बहुत ज़्यादा सीवियर पेन फील करता है, पशु में लंगड़ापन आ जाता है और पशु के जो फुट के चारों ओर दोस्तों बहुत ज़्यादा स्वेलिंग आ जाती है। तो अगर इस तरह की स्थिति अगर पशुओं में है तो उस केस में भी दोस्तों चॉइस ड्रग के रूप में इस एंटीबायोटिक का यूज पशुओं में किया जाता है। इसके अलावा दोस्तों काफ के केस में अगर काफ स्कोर की अगर समस्या है जि, जिसकी वजह से दोस्तों उनमें सफेद डायरिया की अगर स्थिति हो जाती है, इस केस में होता क्या है दोस्तों कि उनका बॉडी वेट एकदम से गिरना शुरू हो जाता है, डिहाइड्रेशन की स्थिति काफ के केस में हो जाती है और दोस्तों इस केस में डेथ रेट भी बहुत ज्यादा होता है छोटे जानवरों में। अगर इस तरह की स्थिति जानवरों में है तो वहां भी दोस्तों आप चॉइस ड्रग के रूप में इस एंटीबायोटिक का यूज पशुओं में कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों अगर पिग के केस में थनैला रोग हो गया है या मेट्राइटिस की स्थिति है पिग के केस में, या एग्लेक्सिया सिंड्रोम अगर हुआ है दोस्तों, तो पिग के केस में भी दोस्तों चॉइस ड्रग के रूप में इस एंटीबायोटिक का यूज पशुओं में किया जाता है।
दोस्तों अब बात अगर हम इस इंजेक्शन के अगर रूट की करें तो सिर्फ इंट्रामस्कुलर ही इस इंजेक्शन का यूज पशुओं में किया जाता है। दोस्तों अब बात करते हैं कि इस एंटीबायोटिक की कितनी एमएल डोज आप पशुओं में यूज कर सकते हैं। दोस्तों छोटे बड़े जानवरों में 25 केजी बॉडी वेट के ऊपर 1 एमएल आप इस एंटीबायोटिक का यूज पशुओं में कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों पिग के केस में 25 केजी बॉडी वेट के ऊपर 1 से 2 एमएल आप इस एंटीबायोटिक का यूज पशुओं में कर सकते हैं। दोस्तों अब बात अगर हम इस इंजेक्शन के अगर विदड्रॉल पीरियड के बारे में अगर हम बात करें तो इस एंटीबायोटिक का यूज करने के बाद दोस्तों 24 घंटे तक आप उस पशु के मिल्क का यूज नहीं कर सकते और कम से कम दोस्तों 3 से 5 दिन तक आप उस पशु के मीट का यूज नहीं कर सकते। तो I hope दोस्तों कि आपको मेरी ये जानकारी पसंद आई होगी। मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में नए टॉपिक और उसकी फुल इन्फॉर्मेशन के साथ।